हेलो एवरीवन, मैं Khushbu और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में मैं फिर से आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग लेके आई हूँ जो कि आपके deled councelling से रिलेटेड होने वाली है। अब वो क्या है मैं आपको बता दूँ, आप सभी जानते हैं आप deled councelling का फॉर्म इसीलिए फिल कर रहे हैं ताकि आपका इस दिल्ली डाइट में एडमिशन हो जाए, आप अपना डीएलएड का कोर्स दो साल का जो है वो कंप्लीट कर पाएँ और आप एक टीचर बन पाएँ, प्राइमरी टीचर। आप जानते हैं डीएलएड का कोर्स करने के बाद आप प्राइमरी टीचर बन सकते हैं, बट इसके लिए आपको क्या करना है आप जानते हैं। आपको आप जो मेरिट लिस्ट आई थी उसमें आपका नाम नहीं आया है, जिसके कारण आप councelling फॉर्म फिल कर रहे हैं जो कि वन थाउजेंड रुपीज़ का है। बट इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हमें ये नहीं पता कि कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, तो हमें उसके लिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि अब हम क्या करें। हमें यही नहीं पता कि सीट कितनी है, ज़्यादा है, कम है। इतने सारे बच्चे councelling round के लिए भी अप्लाई करने वाले हैं, तो हमारा नंबर आएगा भी या नहीं आएगा। तो उसी के लिए मैं आपकी ये आज वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें आपके सारे कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम आज की वीडियो में यही बात करेंगे कि कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो जैसे ही आप SCERT की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं, then उस पर आप क्लिक करते हैं तो उसके सामने आपके तो तब आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये पेज हमारे सामने ओपन हो चुका है और इसमें सबसे ऊपर क्या लिखा है आप उस पर ध्यान दीजिएगा। न्यू कुछ लिखा आ रहा होगा, आप देख भी सकते हैं स्क्रीन पे। तो उस पर लिखा है पार्टिसिपेटिंग सीट्स इन councelling, उसके बाद न्यू लिखा है तो आपको उस पर क्लिक करना है। Then आपके सामने एक पीडीएफ ओपन हो जाएगी। तो उस पीडीएफ में सारे जो कॉलेज हैं उन सबके नाम लिखे हैं, फिर चाहे वो गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट हो, और सारी category SC, ST, OBC, general, EWS जितनी भी कैटेगरीज हैं, जितने भी पार्ट में बच्चे डिवाइड थे, उन सब के लिए कौन से कॉलेज में कितनी सीट अवेलेबल हैं वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि हमें सबसे पहले इंस्टीट्यूट नेम दे रखा है, then उसके बाद बहुत सारे कॉलम दे रखे हैं जिसमें कैटेगरी वाइज सीट अवेलेबल हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा सबसे पहला कॉलेज है आर्यन कॉलेज है वो, तो उसमें जो है ओ पी जो ओ पी डैश करके एच एस लिखा है तो उसमें ट्वेंटी टू सीट्स हैं। Then उसके बाद बी सी एच एस लिखा है उसमें फोर सीट्स हैं, एस सी बच्चों के लिए छः हैं, और जो ई एक्स डैश करके एच एस लिखा है उसके उसमें कोई सीट अवेलेबल नहीं है, ज़ीरो ज़ीरो लिखा है। बाकी पी डब्ल्यू डी में भी दो सीट्स अवेलेबल हैं और एस पी और एस पी करके कुछ लिखा है तो उसमें भी दो सीट अवेलेबल हैं। Then आगे और कोई सीट नहीं है। और फिर उसके बाद ओ पी ओ एस करके लिखा है उसमें तीन सीट अवेलेबल हैं। तो इसी तरह से जितने भी आपके कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट, सबकी इसमें लिस्ट दे रखी है, सारी कैटेगरीज वाइज कौन से कॉलेज में कितनी सीट अवेलेबल हैं तो वो आप देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो सीट है वो ओ पी डैश करके एच एस जो सबसे पहला कॉलम है हमारा, उसी में सबसे ज़्यादा सीटें कितनी है, जैसे कि twenty two, twenty six, thirteen, two, otherwise बाकी जो और कैटेगरी है S C, S T, E W S, general, उन सब के लिए सीट्स बहुत कम है। ज़्यादातर तो सब में एक दो या फिर ज़ीरो ज़ीरो ही लिखा है। आप खुद भी देख सकते हैं। अगर आप खुद नहीं देखना चाहते then इस इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां जाके इजीली इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। देन उसके बाद ही आप अपने प्रेफरेंस को सिलेक्ट कीजिएगा कि जिस कॉलेज में ज़्यादा सीट है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जितने भी कॉलेजेस हैं आप सभी को सिलेक्ट करें। देन उसके बाद जो आपके लिखा होगा आपकी किस्मत में वो वो तो होना ही है, आपको पता है। तो आप सारे कॉलेजेस को सिलेक्ट करें। अब आप एक बार अपनी कैटेगरी देख रहे हैं कि आपकी कैटेगरी क्या है, उसमें कितनी सारी सीट्स अवेलेबल हैं, उसके बाद ही आप counselling form फिल करने का कदम बढ़ाइएगा। अदरवाइज़ अगर सीट बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कम है, चांस ना के बराबर हैं, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप ये फॉर्म फिल ना करें, क्योंकि इसमें आपका नंबर आएगा नहीं, बल्कि आपके वन थाउजेंड रुपीज़ और वेस्ट हो जाएंगे और आपको फिर से निराश निराशा हाथ लगेगी और कुछ भी नहीं। तो आप नेक्स्ट ईयर ट्राई कर सकते हैं। अगर आप counselling form नहीं फिल करेंगे, इतने में आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं या फिर कोई अदर कोर्स आप करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं और अगर आप गर्ल्स हैं, आप कॉलेज लाइफ स्पेंड करना चाहती हैं, कॉलेज लाइफ अच्छे से जीना चाहती हैं, देन अगर आप रेगुलर भी नहीं जाना चाहते हैं तो उसके लिए एन सी वेब का ऑप्शन हमारे पास बचता है, जिसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। मैंने उसका वीडियो बना रखी है। और अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं सोल से या फिर रेगुलर या फिर एन सी वेब, जो भी आप करना चाहते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए अभी फॉर्म हमारे निकले नहीं है, कुछ टाइम बाद जल्द ही हमारे फॉर्म रिलीज़ होने वाले हैं ग्रेजुएशन के, देन आप ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं। तो, तो अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और इसी तरह से नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you for watching Education Tech Flow.